Hello and welcome. हम लोग इससे पहले uh, कई सारी किताबों के बारे में बात कर चुके हैं। एक बहुत ही फेमस बुक है BIPAN CHANDRA सर की, जनरली यूनिवर्सिटीज़ में रिकमेंडेड होती हैं those who are preparing for civil service examination. वो किताब में 39 चैप्टर थे और हमने उसको सक्सेसफुली कंप्लीट किया था और वो भी उसको फेस कैम में बोर्ड पर पढ़ाया था। दिस टाइम आपके सामने वाइट स्क्रीन है और उस पर कुछ रंग बिरंगी शब्दों में कुछ टाइपिंग चीज़ें आपको मिलेंगी। एक बुक है T R Jain and V K OHRI साहब की, बहुत ही फेमस बुक है, हाईली रिकमेंडेड बुक है ये। अभी हाल ही में सिलेबस चेंज हुआ है, that is another thing, but the point is ये किताब इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि जब भी हम बात करते हैं economy की, देखो कोई भी न्यूज़पेपर्स पढ़ लो, आर्टिकल्स पढ़ लो आप, लेकिन economy की जो History है, इकोनॉमिक History है इंडिया की, इस पर से पहले से मैं BIPAN CHANDRA सर की जब बुक डिस्कस कर रहा था तो मैंने 2 से 3 क्लासेस उस पर ली थी, इकोनॉमिक History ऑफ इंडिया। जब से ब्रिटिश के लोग आते हैं भारत में, उनका पर्पस क्या रहता है, वो ट्रेड, उनके पास 2 टूल रहते हैं ना, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की थी कि वो कैसे ट्रेड का जो उनका पर्सपेक्टिव लेकर के देश में एंट्री लेते हैं और वो ट्रेड के थ्रू कैसे कैसे कॉलोनिज्म होता है और कितने भी एंगल से हम लोगों ने वो देखा था। और फिर उसी इकोनॉमिक History में हमने देखा था कि भारत में कैसे ट्रेड यूनियन बनते हैं। ये सारी चीज़ें History के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। बट जब भी INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT की बात होती है तो आपको पता होता है कि हम यहाँ पर टू बी वेरी स्पेसिफिक हम INDIAN economy की बात करते हैं, INDIAN economy की बात करते हैं। लेकिन जब हम आज़ाद हुए बिफोर 1947, इससे पहले जो economy होती थी उसको कॉलोनियल economy कहते थे ना, कॉलोनियल economy या economy अंडर ब्रिटिश एज, ठीक है। ये चीज़ें हम लोग लोगों ने देखी थी, खासकर जब BIPAN CHANDRA सब सर की किताब देखी थी। अब ये जो जंक्चर है, ये कि ये मेजर ब्रेक थ्रू है जो 1947 जब हमें आज़ादी मिली, हम और आप आ, हमारे पूर्वज जिन्होंने एक लंबी लड़ाई लड़ी और उसको हम लोग पूरी जर्नी देख चुके हैं, उसके बाद जो economy में डेवलपमेंट हुए उसको समझने के लिए, जानने के लिए ये किताब बहुत ही बेहतरीन है। हालांकि एक और बुक है, रिकमेंड करते हैं कई सारे लोग और उसको लोग पढ़ते भी हैं, वो BIPAN CHANDRA सर की भी है, रामचंद्र गुहा सर की भी किताब है, इंडिया आफ्टर गांधी, एक बुक आप ले लीजिए जिसमें कुछ आपको economy के एस्पेक्ट देखने को मिलेंगे। और एक है India since independence by BIPAN CHANDRA। कभी फुर्सत मिलेगी तो वो किताब भी हम लोग देखेंगे और ऑन बोर्ड देखेंगे। बट ये जो T R Jain and V K OHRI साहब की बुक है, believe me this is a I mean outstanding work done by T R Jain and V K OHRI. एक बहुत फेमस कोचिंग है और बहुत बड़ी ब्रांड है कोचिंग की, उसने एक रिसर्च कराई तो उसने top ten recommended book for Upsc की लिस्ट बनाई, जिसमें से टॉप फर्स्ट पर BIPAN CHANDRA रखी गई थी और वो हम लोग देख चुके हैं, और शायद तीसरे या चौथे नंबर पर INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT की बुक ये, इसको स्थान मिला था। अब मैं आपसे बात करने वाला हूं कि NCERT class 11th की वो भी यही बुक है INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT, उसी का जैसे हम लोग पढ़ते थे पहले फिजिक्स वगैरह में चांद आती थी केमिस्ट्री के लिए, फिजिक्स के लिए कई सारे सप्लीमेंट होते थे जो NCERT के अलावा भी किताबें होती थी, गाइड बुक होती थी, वो सारी चीज़ें पढ़ते थे। बट ये किताब बहुत ही अच्छे तरीके से लिखी गई है। सेम एज आप अगर इंडियन इकोनॉमी की NCERT उठाएंगे वही सारा कंटेंट है, बट थोड़ा और अच्छे से मॉडिफाई किया गया है, कुछ एडिशन ऑफ इंफॉर्मेशन है, उसको स्ट्रक्चर अच्छे से किया गया है। ये बुक, ये बुक मेरे सामने भी रखी हुई है और मैं इसको बाई किया हूँ। I hope ये बहुत ही बेहतरीन किताब है इंडियन इकोनॉमी के समझने के लिए। इसमें जो चैप्टर फर्स्ट है that talks about Indian economy on the eve of independence. आज़ादी के समय हमारी इंडियन इकोनॉमी कैसी थी, हमें INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT पढ़ना है, यानी हम जब आज़ाद हुए, when we all got independence, जब हमें आज़ादी मिली उसके बाद हमारे इकोनॉमिक स्ट्रक्चर कैसा था, उसका कंपोजिशन कैसा था, कौन-कौन से चैलेंजेस थे, ये सारी चीज़ें पहले चैप्टर में दे गई, दे दी गई हैं। अब इसमें जो एट पॉइंट है, अगर, अगर आप इसका पहला पेज ही पढ़ेंगे, आ, इसमें जो एट पॉइंट्स हैं यही हमें स्टडी करना है इस चैप्टर में। जैसे colonial exploitation of Indian economy, colonial exploitation of Indian economy, इस बारे में आ, हमें बात करनी है अगेन इन्हीं तीन चीज़ों के बारे में कि कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन हुआ तो हमारी एग्रीकल्चरल सेक्टर का कैसे हुआ, हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को कैसे नुकसान पहुंचाया गया, और हमारा जो फॉरेन ट्रेड था, इंटरनेशनल ट्रेड था। आपको पता है एक समय इंडो रोमन ट्रेड की गाथाएं सुनाई जाती थी, हमें सोने की चिड़िया कहा जाता था। आप इंडो रोमन ट्रेड के बारे में पढ़ेंगे then you will feel proud कि ऐसे कैसे हो सकता है हमारे देश में। एक शब्द, शब्द है मैं आपके लिए लिख देता हूँ, जब भी आप पढ़े, बुलियनिज्म होता है ना, बुलियनिज्म, ठीक है, बुलियन कहते हैं, बुलियन एक शब्द होता है, उसका मतलब होता है सोना चांदी। तो हमारे देश में बहुत सारा सोना चांदी हुआ करता था और वो रोम से आया करता था, and that is why India was titled as golden bird, इसलिए हमें सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो वो सारी बातें एंशिएंट एरा की हैं, लेकिन जो कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन हुआ खास करके 1760 से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का। आ, ये जो फेज़ था इसमें हमारी economy को कैसे सिस्टमेटिकली क्या किया गया, सिस्टमेटिकली हमें डी इंडस्ट्रियलाइज किया गया, हमें पैरालाइज किया गया कि हमारी economy रेंगने लगी। हमने आ, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में। उसके बाद में features of economy on the Indian independence, on the eve of independence, इसमें टेन फीचर्स हैं, दस विशेषताएं भारतीय economy की, इंडियन अर्थ, भारतीय अर्थव्यवस्था की, आज़ादी के समय हमारी अर्थव्यवस्था कैसे दिखती थी। उसके बाद हम एग्रीकल्चर सेक्टर को देखेंगे, इंडस्ट्रियल सेक्टर को देखेंगे और फॉरेन ट्रेड को अलग से देखेंगे on the eve of independence. आज़ादी के समय हमारी कृषि व्यवस्था कैसी थी, हमारी इंडस्ट्रीज़ की क्या हालत थी, औद्योगिक क्षेत्र हमारे देश का कैसा था और इंटरनेशनल ट्रेड या फॉरेन ट्रेड कैसे हुआ था, आज कैसे था, आज़ादी के समय कैसे था, क्योंकि हमें आज़ादी के समय से लेकर ही अपनी जर्नी आगे बढ़नी है। अच्छा, क्या होता है, हम लोग सोशल साइंस की बात कर रहे हैं। सोशल साइंस में साइंस की तरह कई सारी इस्टेब्लिश मान्य मान्यताएं नहीं होती। With the passage of time कई सारी चीज़ों का एडिशन होता है, कई सारी चीज़ों का सब्सट्रैक्शन होता है। ऐसे ये जो तीन चीज़ें नीचे लिखी गई हैं, demographic profile, occupational structure and infrastructure. जब सोशल साइंस बृहद होता गया, बड़ा होता गया, उसका एरिया एक्सपेंड करता गया, तो उसमें सोशल साइंटिस्ट को, इकोनॉमिस्ट को ऐसा लगने लगा कि हमें डेमोग्राफिक प्रोफाइल भी देखनी चाहिए। इसलिए डेमोग्राफी का मतलब क्या होता है मैं आपको बताऊं। डेमोग्राफिक एक स्टैटिस्टिकल स्टडी होती है। जब आप geography पढ़ेंगे उसमें उसमें ह्यूमन geography पढ़ेंगे, उसी का पार्ट होता है पॉपुलेशन geography. एक अपने देश में इंस्टीट्यूट भी है, Indian Institute of Population Geography, जो बॉम्बे में है। वहाँ पर कई सारे लोग ग्रेजुएट करने के बाद मास्टर्स करने जाते हैं पॉपुलेशन स्टडीज़ में। तो वहाँ पर डेमोग्राफी की स्टडी होती है। डेमोग्राफी में जब भी आप याद रखना तो डेमोग्राफी की स्टडी यही होती है आ, कि इसमें ह्यूमन पॉपुलेशन की स्टडी होती है, ह्यूमन पॉपुलेशन की स्टडी होती है। और ये कैसी स्टडी होती है, स्टैटिस्टिकल स्टडी होती है। इसमें डेटा होते हैं ढेर सारे, ठीक है, और क्या होते हैं, उनका स्ट्रक्चर पढ़ा जाता है कि पॉपुलेशन कैसे स्ट्रक्चर है, उसका कंपोजिशन पढ़ा जाता है। और यही सारी चीज़ें हमें पढ़नी है कि आज़ादी के समय हमारे देश में डेमोग्राफिक प्रोफाइल कैसे थी, कितने लोग, कितना हमारा बर्थ रेट था, किस कितना हमारे देश का डेथ रेट था, कितनी मोर्टलिटी रेट थी। कुछ ये टर्म है geography के, ये सब भी हम चीज़ें देखेंगे। ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, अगेन हम लोग ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखेंगे कि कितने सारे लोग किस सेक्टर में जॉब करते थे। अभी अब आपने एक शब्द बहुत पहले से नाइन्थ क्लास में economy में या टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा कि देश में हमारे एक प्राइमरी सेक्टर है, एक सेकेंडरी सेक्टर है, एक टर्सरी सेक्टर है। तो इसमें कितने कितने लोग उसमें लगे हुए हैं। एंड then last point हम लोग पढ़ेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर। अब इंफ्रास्ट्रक्चर में कई सारी चीज़ें आती हैं, जैसे रोड, रोड कैसे था हमारे देश में आज़ादी के समय, रेलवे का क्या डेवलपमेंट हुआ था, एयर क्या क्या एयर लाइंस का क्या डेवलपमेंट हुआ था, कम्युनिकेशन का क्या डेवलपमेंट हुआ था, टेलीग्राम वगैरह, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे in the very first chapter. But before we start, मैं आपको इस, इस बुक में कई सारे uh, बेहतरीन शब्द आपको मिलेंगे और वो शब्द आपको बहुत ध्यान में रखने हैं। जैसे एक बहुत ही फेमस शब्द मिलेगा ड्रेन ऑफ वेल्थ। जब मैं BIPAN CHANDRA को पढ़ा रहा था उसमें चौथा या I think पांचवा या छठवां चैप्टर है BIPAN CHANDRA में, Indian critic of economic critic of modern India, economic critic of modern India. जब मॉडर्न इंडिया में हमारा फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था तो कई सारे प्रबुद्ध ज्ञानी लोग थे, इकोनॉमिक जो फेमस इकोनॉमिक क्रिटिक थे, जैसे दादा भाई नौरोजी थे, इन्होंने एक किताब लिखी poverty and un British rule in India, आप उससे फेमस होंगे, नाम जानते होंगे इस बुक का। आर सी दत्त साहब थे, एम जी रानाडे साहब थे, महागोविंद रानाडे जी थे, गोखले साहब, गोपाल कृष्ण गोखले, जी सुब्रमण्यम अय्यर। ये पांच नाम आप हमेशा याद रखना, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि फेमस इकोनॉमिक क्रिटिक कौन थे मॉडर्न इंडिया के, इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना चाहिए। दूसरा एक शब्द है सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। ये शब्द आप आगे हम लोग इसको एलेबोरेट करेंगे, जानेंगे, बट ये बुक का क्रक्स है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, कैसे ब्रिटिशर्स हमारे देश में आते हैं, अपनी पॉलिसीज़ के जरिए, अपने प्लान्स के जरिए हमारे देश को सिस्टमेटिकली डी इंडस्ट्रियलाइज करते हैं। जब ये और हम BIPAN CHANDRA डिस्कस कर रहे थे तो वहाँ पर एक बुक मैं क्लास में लेकर के आया था, an era of darkness the British empire in India. ये शशि थरूर साहब की किताब है। आपको कभी टाइम मिले, ज़िंदगी में कभी टाइम मिले तो ये किताब ज़रूर पढ़िएगा। इस किताब में यही लिखा गया है कि ब्रिटिशर्स आते हैं और हमारे देश में आने के बाद जब वो आते हैं तो हमारा देश कितना समृद्ध होता है, हमारे पास सब कुछ होता है, सारी चीज़ें होती हैं, हमारे देश में कोई भूखमरी से नहीं मरता है, हमारे देश में इतनी कास्ट सिस्टम इतना कॉम्प्लेक्स नहीं होता है, हमारे सिस्टम में सभी लोगों का सेल्फ रिस्पेक्ट रहता है। लेकिन ब्रिटिशर्स के आने के बाद हमारी economy को कैसे डैमेज किया गया, जब वो आते हैं तो वर्ल्ड जीडीपी में 23% का कंट्रीब्यूशन रहता है इंडिया का, लेकिन 1947 में जब वो हमें छोड़ के जाते हैं तो अबाउट नियरली 3% जीडीपी पूरा में कंट्रीब्यूशन होता है। वर्ल्ड की जीडीपी की मैं बात कर रहा हूँ। इंडिया और चाइना लगभग अगर बात करें से सिक्सटीन्थ सेंचुरी की, तो इंडिया एंड चाइना मिल करके लगभग 50% वर्ल्ड की जीडीपी में कंट्रीब्यूट करते थे। लेकिन कौन सी ऐसी समस्याएं आ गई कि 1947 आते आते ये परसेंटेज घटकर मेरली थ्री परसेंट रह गया। तो ये किताब आपके लिए रिकमेंडेड है, कभी टाइम मिले तो इसको ऑर्डर करके ज़रूर पढ़ना। और इसको, इसको मैंने रिव्यू भी किया हुआ है, इसको मैंने क्लास में डिस्कस भी किया हुआ है, खास करके जब हम लोग economic history of British India of modern India पढ़ रहे थे दो तीन पार्ट में। इसमें इंपॉर्टेंट कोटेशंस भी हमने किए हुए हैं इस किताब के। एक अगला शब्द है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है जब भी बात होती है रोड की, रेलवे की, इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, ये सारी चीज़ें हमारी कम्युनिकेशन की, ये सारी इंफ्रास्ट्रक्चर में आते हैं। और डेमोग्राफिक ट्रांजिशन अगेन ये ह्यूमन geography या geography का टर्म है, पॉपुलेशन geography वेरी प्रिसाइज, जिसको हम लोग देखेंगे। एक बहुत ही फेमस geography में थ्योरी पढ़ाई जाती है ग्रेजुएशन वगैरह में, और क्लास ट्वेल्थ की geography में भी उसके बारे में दिया गया है, जिसको कहते हैं डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी ना। जैसे आज हम लोग बात करते हैं जापान की जनसंख्या बूढ़ी हो रही है, यूरोप में जनसंख्या बूढ़ी हो रही है, इंडिया में यंग पॉपुलेशन है, तो ये एक ट्रांजिशन का फेज होता है। कभी किसी दे, कोई देश जवान होता है, कभी कोई देश बूढ़ा होता है, इसका असर क्या होता है, ये सारे एंगल्स भी इस थ्योरी में डिस्कस किए जाते हैं। इसका एक जो है चार्ट भी बनता है, आप देखेंगे अजीब सा ऐसे पिरामिड टाइप का होता है, कहीं बीच में कहीं ऐसे, है ना, geography की किताब में देखेंगे तो वो आपको दिख जाएगा। वो हम with the passage of time we will cover that. But एक टर्म होता है drain of wealth. Drain of wealth का मतलब होता है कि आ, हमारा देश ये भारत है और यहाँ पर ब्रिटिशर्स की, ब्रिटिशर्स या आप कह लो London, United Kingdom, United Kingdom kingdom कहना बहुत ही फेमस, बहुत ही अच्छा रहेगा। वो लोग हमारे देश में आते हैं और हमें क्या बनाते हैं, कॉलोनी बनाते हैं, और हमारे देश का जो रिसोर्स रहता है, जो भी संसाधन रहते हैं, जो भी रॉ मटेरियल रहता है, वो यहाँ से ब्रिटेन में जाता है। और ब्रिटेन में क्या हो जाता है, ब्रिटेन में सेवनटीन एटीन अगर टू बी वेरी प्रिसाइज अगर नाइनटीन सेंचुरी हम कह लें तो यहाँ पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पीक पर रहता है। यहाँ पर फैक्ट्री, यहाँ पर कारखाने, यहाँ पर कोल, यहाँ पर सारी चीज़ें हो जाती हैं, यहाँ पर औद्योगिक विकास हो जा, हुआ रहता है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ जाता है, औद्योगिक क्रांति आ जाती है। और इसी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में हमारे देश के जो रिसोर्सेज होते हैं इनका दोहन होता है, ये यहाँ पे जाता है, यहाँ से फैक्ट्रियों में सामान बनता है। हमारे देश की जो भी किसान होते हैं उनसे कैश क्रॉप उगाई जाती है, उनसे इंडिगो उगाया जाता है, उनसे कहा जाता है कि आप वो क्रॉप उगाओ जो हम चाहते हैं जिससे हमारी प्रॉफिट बने, ऐसा ब्रिटिशर्स कहते हैं। और इसी के द्वारा हमारे देश का जो सारा संसाधन रहता है वो ब्रिटिश के पास जाता है और किस नज़रिए, किस तरह से हमारे आँखों के सामने से जाता है, इसको हाईलाइट किया है फेमस इकोनॉमिक क्रिटिक ने, वो दादा भाई नौरोजी, आरती दत्त, ये लोग समय समय पर इन सारी चीज़ों को लिखते हैं। और फिर जो ड्रेन ऑफ वेल्थ का मुद्दा रहता है, एक समय ऐसा देखने को मिलता है कि वो हमारे Independence का एक अंग बन जाता है। हमारे फ्रीडम फाइटर जितने होते हैं, चाहे वो गांधी जी हों, चाहे वो बाद में तिलक महोदय हो, सभी लोग इस चीज़ को उठाने लगते हैं कि ब्रिटिशर्स हमारा सामान लेकर जा रहे हैं। और ब्रिटिशर्स क्या कहते थे कि हम ले जा, हम आपका कोई सामान नहीं ले जा रहे हैं, बल्कि ये तो होम चार्जेस है। जब भी एलिगेशन लगाते थे, गोखले साहब की स्पीच हम लोगों ने डिस्कस किया था किस प्रकार से वो पार्लियामेंट में बैठकर चिल्लाते हैं, और मतलब गोखले, गोखले के कैरेक्टर को, और गोखले ऐसे ही राज, गांधी जी के राजनीतिक गुरु नहीं थे। Gokhale was a fire brigade, पहला भारतीय इतिहास का एक ऐसा नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले, जिनको आप BIPAN CHANDRA में पढ़ेंगे then you will realise कि why he was guru of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi के वो पॉलिटिकल गुरु थे, क्योंकि वो इतने अच्छे से बोलते थे। पहली बार ब्रिटिश की जो संसद चला करती थी, जो काउंसिल हुआ करती थी इंडिया में, उसमें बोलते हैं, इंडियन की आवाज़ को उठाते हैं गोखले, और गोखले बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं। इनकी अनसडन डेथ हो जाती है, इसके लिए इंडियन जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसको काफ़ी हानि होती है। तो ये तो मुद्दा हम लोग देख चुके हैं। लेकिन होम चार्जेस, जब ब्रिटिशर्स को ऊपर एलिगेशन लगाया जाता था कि आप तो हमारे देश का सामान ले जाओ, वो कहते थे नहीं हम नहीं ले जा रहे, तो होम चार्जेस हैं। होम चार्जेस का मतलब क्या होता था कि जो ब्रिटिश के इंडियन ऑफिसर हैं वो कहते थे अरे भाई हमारी आर्मी आपके यहाँ काम कर रही है तो उसको पेमेंट तो देना ही पड़ेगा। तो अब बताओ ब्रिटिशर्स की आर्मी है और पैसा हमारे देश का उनको दिया जा रहा है, उनके आर्मी ऑफिसर, उनके मिलिट्री ऑफिसर और स्टोर परचेस, ये स्टोर परचेस के नाम पर इतना पैसा वो लोग ले लेते थे ब्रिटिशर्स कि हमारा देश कंगाल बनता गया। हमारी जो ट्रेजरी थी, हमारी ट्रेजरी से पैसा दिया जाता था पूरी नाइनटीन्थ सेंचुरी में, वो, वो एक तरह से बर्डन बन गया on the finances and contributant और on the finances of and treasury of Indian, Indian treasury पे वो एक तरह से क्या बन गया, बर्डन बनता गया। जो होम चार्जेस हुआ करता था, ब्रिटिश की आर्मी होती थी, उनकी जो स्टेशनरी एक शब्द एक क्रिटिक लोग यूज़ करते हैं, ये भी है कि वो जितनी बंदूकें जितनी तोपें खरीदते थे वो पैसा किसका होता था, वो हमारा पैसा होता था और वो यूज़ भी हमारे ऊपर होता था। आप देखो जब हम लोग के जो जो पूर्वज थे, एंसेस्टर थे, जब वो लड़ाई लड़ते थे तो उन्हीं के ऊपर वो तोपें वो गोलियां चलाई जाती थी और पैसा भी हमारे देश से दिया जाता था। तो ये बहुत बड़ी एक डायक्टॉमी टाइप की चीज़ बन जाती है कि हमारा पैसा और आप राज कर रहे हो, हमारी गोलियों के पैसे भी हम दे रहे हैं और गोलियां भी हम पर चलाई जा रही हैं। तो ये अजब सी कहानी थी। और all this lead to the contributed to the sustained and continuous deficit of budget throughout the nineteen century. Home charges included pension to the British Indian officers, ठीक है, पेंशन दिया जाता था उनको, आर्मी ऑफिसर्स। इसमें भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि होम चार्जेस इंक्लूडेड, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में। होम चार्जेस में आपको ऑप्शन दिया जाता है ए बी सी डी कि क्या क्या चीज़ें जो हैं इंक्लूड होती हैं, तो उसमें एक चीज़ दे दिया जाएगा, फिर उसमें एक ऑप्शन नहीं करेक्ट रहेगा, तो ऐसी चीज़ें आपको मार्क करनी होती हैं। दैट इज़ क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से हम लोग बात किया। लेकिन होम चार्जेस में क्या क्या चीज़ें आती हैं, जैसे पेंशन आती है, आर्मी जो उनकी स्टैंडिंग आर्मी होती थी, और कई सारे राजा रजवाड़े होते थे जो ब्रिटिश की आर्मी को अपने घर पे रखते थे और वो उनको जो पैसा देता था वही राजा ही देता था। मतलब राजा क्या है, अपना राजा खुद का बैठा बना, लेकिन आर्मी किसकी है, ब्रिटिश की। अब आपको पता है कई सारे अलायंस होते थे, वेलेजली की अलायंस हो चाहे समय समय पर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो, कई सारी डॉक्ट्रिन्स के बारे में हम लोगों ने बात किया था, वो History हो जाएगी ज़्यादातर। वहाँ पर मैं आपको बस रिमाइंड करा रहा हूँ चीज़ें कि कैसे इकोनॉमी को हम स्टार्ट करें। उससे पहले ये सारे कुछ टर्म हैं, कुछ अंडरस्टैंडिंग है, आप समझ लें। हालांकि आगे हम लोग देखेंगे, आज के लिए इतना ही रखते हैं, आगे हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी हैं। ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, कई सारी चीज़ें हमें देखनी हैं। इसमें हर एक सेक्टर को देखना है, forced commercialisation, industrial sector, decay of handicraft, ये सारी चीज़ें देखना है। फॉरेन ट्रेड, इसको डिटेल में देखेंगे, डेमोग्राफिक प्रोफाइल, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन देखना है, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखना है, ऑब्जर्वेशंस देखने हैं कुछ इंपॉर्टेंट, एंड then infrastructure को देखना है, impact of railway in India देखना है। उसके बाद में was there any positive impact of British rule in India, क्या ब्रिटिश का कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट था उनके रूल का, ये सारी चीज़ें देखनी है हमें। और अभी तक हम लोगों ने केवल इसका इंट्रोडक्शन देखा है। आ, देखो अगर बेईमानी होगी, अब ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर 200 साल राज किया है, उनके लेक्चर्स उनके ऊपर उनके दो दोहन को, उनके एक्सपेक्टेशन को हम 10-5 मिनट में ख़त्म करें सिर्फ स्लाइड के माध्यम से, that is not okay. मैं इसको ओके नहीं मानता हूँ। आ, उनका जो एक्सपेक्टेशन है वो सभी लोग जाने, इन डेप्थ जाने, with facts and with figures, सब कुछ हम लोग देखेंगे। ये बेसिक एक इंट्रोडक्शन था। आगे हम ये INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT देखेंगे। इस किताब को देखने का मतलब है आप इंडियन इकोनॉमी क्लास 11th की जो NCERT थी वो या कोई और रेफरेंस बुक आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इट इज़ ओके, बट आप पैरेलल हमारे सामने जो फैक्ट्स हम लिखेंगे, आप इमेजिन करो कि आप साम, आपके सामने एक वाइट बोर्ड है और उस पर कुछ लिखा जा रहा है, उसको आप नोट इट डाउन करो और ये काफ़ी अमेजिंग जर्नी होगी। हम लोग INDIAN ECONOMIC DEVELOPMENT देखेंगे 1947 से लेकर के अभी तक की जो भी जर्नी है वो आगे हम लोग देखेंगे। और पहले चैप्टर में आ, कुछ एंगल रहेगा जिसमें हम लोग ब्रिटिश का एक्सपेक्टेशन भी देखेंगे, किस तरह से उन्होंने हमारी आ, कमर तोड़ी, हमारे देश में फेमिन्स आए, लगभग 85 मिलियन लोग तो हमारे यहाँ भूखमरी से मर गए, फेमिन्स से मर गए। हमारे देश का पार्टीशन हुआ, बयासी परसेंट पॉपुलेशन हमारे पास रही, लेकिन 18% पॉपुलेशन पाकिस्तान के पास गई, लेकिन पाकिस्तान के पास सिंध और पंजाब जैसा फर्टाइल लैंड भी गया। हमारे देश में एग्रीकल्चर की क्या स्थिति रही, आ, उन अंग्रेज़ों की पॉलिसीज़, उनकी discriminatory tariff policy, trade policy, सब कुछ देखेंगे, everything, demographic profile, occupational structure, infrastructure, foreign and international trade, balance of trade, ये सारी चीज़ें देखेंगे। तब तक के लिए आप stay blessed, stay safe, take care of yourself, have a good day.